आपको पता होगा कि अपने बरबोलेपन के लिए मशहूर बात बात पे लोगों को pakistan भेजने वाले, मुझे तो पता ही नहीं चला पिछले पाँच साल में कि वो भारत के किसी विभाग के मंत्री हैं। मैं गिरिराज जी के बारे में बोल रहा हूँ। मुझे तो बार बार यही महसूस हुआ कि वो pakistan के visa mantri हैं, हर बात पे किसी को जो है pakistan भेजते रहते हैं। उस कट्टरवादी सोच के जो प्रतिनिधि हैं उसके खिलाफ इस देश के युवाओं की हुंकार begusarai की लोकसभा में गूंजेगी। रही बात बाकी उनचालीस सीटों की, मैं अपनी राजनीतिक प्रतिबद्धता और अपनी पार्टी के बिहाफ पे आप तमाम मीडिया कर्मियों के माध्यम से इस देश की जनता को बताना चाहता हूं कि हम लोग bihar या देश के किसी भी हिस्से में देश हित को लेकर भाजपा विरोधी मतों का बिखराव नहीं करेंगे और इस बात की पूरी तफ्तीश की जाएगी। इस बात को अच्छे से हम लोग विश्लेषित करेंगे और विश्लेषित करने के बाद जहां संभव होगा कि जिस तरीके से सभी लेफ्ट पार्टियों को mahagathbandhan से बाहर रखा गया है, क्या इनके समर्थन से कुछ सीटों को जीता जा सकता है? जहां पर जीत की संभावना प्रबल होगी उन सीटों पर पार्टी विचार करेगी और इन सीटों के अलावे जिसकी चर्चा अभी राज्य सचिव ने की, तमाम सीटों पे हम लोग mahagathbandhan को अपना समर्थन देंगे। और यह बात मैं आपको रिमाइंड कराता हूं कि यह mahagathbandhan का समर्थन किसी नेता, किसी पार्टी या किसी विचारधारा की समर्थन का सवाल नहीं है। ये देश की जनता की भावना को कद्र करने का सवाल है। यह एक तरफा प्यार हमारा किसी पार्टी के लिए नहीं है, वो bihar की जनता के लिए है। पिछले पाँच सालों में जिस तरीके से bihar के अलग-अलग हिस्सों में जातीय और धार्मिक दोनों तरीके का उन्माद फैलाने का प्रयास किया गया है, bihar की यह धरती buddha की धरती है, शांति और अहिंसा की धरती है, लेकिन जिस तरीके से यहाँ पे हिंसा का सहारा, नफरत और उन्माद का सहारा लिया जा रहा है, इस दौर में जनता हमारे लिए सर्वोपरि है और उसको यदि हम ध्यान में रखते हैं तो हम अपना समर्थन उन तमाम लोगों को करेंगे जो भाजपा को हराने में सक्षम हैं। स्वाभाविक तौर पे इसको कई बार इस रूप में देखा जाएगा कि आपको इग्नोर किया गया है, आपको mahagathbandhan में शामिल नहीं कराया गया है, कहीं आपके बीच में और किसी अन्य नेता के बीच में कोई व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा तो नहीं है। यहाँ मैं आपको स्पष्ट कर देता हूँ, हमारी लड़ाई आज के डेट में भाजपा से है और भाजपा से इसलिए है कि भाजपा के अलग-अलग नेताओं ने यह बात स्पष्ट कर दी है कि अगर वो चुनाव जीत कर आएंगे तो इस देश में चुनाव ही नहीं होगा। और जिस तरीके से संविधान पे हमला हुआ, जिस तरीके से संविधान की कॉपी दिन दहाड़े दिल्ली की सड़कों पर जलाया गया 100 मीटर की दूरी पर, पार्लियामेंट से 100 मीटर की दूरी पर, यह एक गंभीर विषय है। जिस तरीके से इस देश में दलितों पर अत्याचार बढ़े, पत्रकारों के ऊपर अत्याचार बढ़े, जो बेबाकी से लिखने पढ़ने बोलने वाले पत्रकार हैं उनको नौकरियों से निकाला गया और gauri lankesh जैसे पत्रकार की हत्या की गई। जिस तरीके से आवाज़ उठाने वाले लोगों को जेलों में डाला गया, जिस तरीके से रोहित वेमुला को आत्महत्या करने पे विवश किया गया, जिस तरीके से najeeb की मां को दिल्ली की सड़कों पे घसीटा गया क्योंकि वो कह रही थी कि हमारा बेटा कहाँ है, सरकार इसकी जिम्मेवारी ले, और सरकार इसकी जिम्मेवारी लेने की बजाय तरह-तरह की कहानियां बनाई। जिस तरीके से गोरखपुर में बच्चे गैस के बिना मर गए, ऑक्सीजन के बिना मर गए, और जो डॉक्टर ने बचाने का काम किया उस डॉक्टर को ही जेल में डाल दिया गया। जिस तरीके से दिन दहाड़े एक पुलिस इंस्पेक्टर सुबोध सिंह की हत्या कर दी गई, आज देश एक गंभीर परिस्थिति से गुजर रहा है। इस गंभीर परिस्थिति में यह जिम्मेवारी हम तमाम लोगों के कंधे पे है कि हम अपनी राजनीतिक जमीन की चिंता ना करें, हम अपने पार्टी की चिंता ना करें, हमारी पार्टी का खाता खुलेगा कि नहीं खुलेगा हम इसकी चिंता ना करें। आज हमारी चिंता सबसे ज़्यादा अगर किसी बात की है तो वो देश की है, लोकतंत्र की है, संविधान की है, और इसको बचाने के लिए हम अपनी प्रतिबद्धता जाहिर करते हैं और इस प्रतिबद्धता को जाहिर करते हुए एक स्पष्ट मैसेज देना चाहते हैं कि हमारी लड़ाई RJD, कांग्रेस, रालोसपा, हम या फिर मुकेश सहनी जी की पार्टी से नहीं है। हमारी लड़ाई साफ-साफ आज के वक्त में जो हम लोग लड़ रहे हैं वो ये है कि एक तरफ सच है, दूसरी तरफ झूठ है, एक तरफ हक है, दूसरी तरफ लूट है। हम हक और सच के लिए इस लड़ाई को लड़ेंगे और हमको पूरा भरोसा है। जिस तरीके से मैं आज पहली बार patna आकर के press conference कर रहा हूं, आप देख रहे होंगे, आप लोग पॉलिटिकल बीट कवर करने वाले सीनियर पत्रकार हैं और भारत, भारत में bihar को एक राजनीतिक जगह माना जाता है। तमाम नेताओं को आपने दिल्ली और patna का चक्कर लगाते हुए देखा होगा। हम उस समय begusarai का चक्कर लगा रहे थे। हम ये इंश्योर कर रहे थे कि begusarai में दंगा नहीं हो। हम ये इंश्योर कर रहे थे, जब मालूम चला कि giriraj singh begusarai से कैंडिडेट बनने वाले हैं तो वहाँ पर एक धार्मिक उन्माद न खड़ा किया जाए, हम उस कोशिश में लगे हुए थे। और begusarai की जनता ने जिस तरीके का प्यार हमको दिखाया है, मैं समझता हूँ कि चुनाव के मैदान में खड़ा होना उस जनता की भावना का ख्याल करना है। हम चुनाव मैदान में हैं और हमारी लड़ाई RJD से नहीं है, हमारी लड़ाई तनवीर हसन साहब से नहीं है, हमारी लड़ाई सीधे तौर पे giriraj singh और उनका जो कट्टरवादी सोच है उसके खिलाफ है। इस कट्टरवादी सोच के खिलाफ युवा जोश जीतेगा, इस बात की हुंकार हम इस press conference से भरना चाहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।